वरुन धवन एक के बाद एक हिट फिल्म देते जा रहे हैं अभी तक का उनका रिकॉर्ड है कि एक भी फिल्म उनकी फ्लॉप नहीं हुई है और यही वज़ा है कि उन्हें कई बड़ी फिल्मों के आफर्स भी मिल रहे हैं अब कोरियोग्राफर से डारेक्टर बने रेमो डिसूजा ने ये कंफर्म कर दिया है कि वरुन धवन उनकी अगली फिल्म एनिबडी कें डांस की तीसरी सीरीज का हिस्सा होंगे साथ ही पहली बार इस फिल्म में वरुन धवन के अपोजिट होंगी केट्रीना कैफ जी हाँ पहली बार वरुन धवन और केट्रीना कैफ साथ में स्क्रीन शेयर करते हुए नजर आएंगे ये बात खुद रेमो धवन एक इंटर्व्यू के दौरान बोली है कि वो वरुन धवन और केट्रीना कैफ को एक साथ कास्ट कर रहे है सोर्सिस की माने तो फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफी चलेगी क्योंकि वरुन धवन एक शांदार एंटर्वन है और केट एक जांदार डांसर आठ नवंबर 2009 इस फिल्म के रिलीस डेट भी फाइनल हो गई है तो इसमें कोई शक नहीं है कि रेम और डिसुजा की ये डांस फिल्म रिलीस से पहले ही ब्लॉक्बस्टर साबित हो रही है ये इंज्या की पहली सबसे बड़ी डांस फिल्म होगी इसे 3D में बनाया जाएगा बता दे कि इन दिनों केट्रीना कैफ फिल्म स्थक्स ओफ इंदुस्तान जीरो वरुन धवन फिल्म सुईधागा में बिजी है और वरुन धवन की अक्टूबर तो रिलीस भी होने वाली है लेकिन एक बात तो फाइनल है कि पहली बार जब दोनों बड़े परदे पर नजर आएंगे तो धमाल होना तो पक्का है वल तो आप वरुन और केट्रीना को एक साथ देखने के लिए कितने एकसाइटिट हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं